जय हिंद फ्रेंड्स, Ancient India की आज शुभ शुरुआत की जाए तो Ancient India कहां से पढ़नी है? आर एस शर्मा से पढ़नी है। ओल्ड एनसीईआरटी है, क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी। फिर ये पूरा पहला फेस यही पढ़ेंगे, पहले इसको खत्म करेंगे तब इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ेंगे। Rigvedic, later Vedic, six century, Maurya period, post Maurya, Gupta, post Gupta, Rajput. ये दो पार्ट में डिवाइडेड है। एक पार्ट है मनी इकोनॉमी का, मनी इकोनॉमी का पार्ट है, मनी इकोनॉमी का, मुद्रा अर्थव्यवस्था। ये पार्ट है मुद्रा अर्थव्यवस्था का। मुद्रा अर्थव्यवस्था यानी मनी इकोनॉमी, सब कुछ पैसे से गवर्न हो रहा है। और ये पार्ट है सामंतवाद का, फ्यूडलिज्म। मैं अगर इंग्लिश में लिख रहा हूं तो इसका मतलब हिंदी में बोल रहा हूं, जो हिंदी में बोल रहा हूं उसको आप लिख लीजिए। तो ये सामंतवाद का पार्ट है, फ्यूडलिज्म का। यहां इस पार्ट में इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी, कल्चर सब किससे इन्फ्लुएंस रहेंगी? फ्यूडलिज्म से, सामंतवाद से। और इस पार्ट में इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी, कल्चर ये सब किससे इन्फ्लुएंस रहेंगी? मनी इकोनॉमी से, मुद्रा अर्थव्यवस्था से। तो ये बात अगर दिमाग में बैठी रहेगी तो जब आप कोई चैप्टर खोलेंगे तो पहले इस चीज को देखेंगे कि यार ये पोर्शन इन्फ्लुएंस किससे है, तो बड़ी सारी पिक्चर अपने आप क्लियर हो जाएगी, बड़ी सारी पिक्चर अपने आप क्लियर हो जाएगी, अपने आप, कुछ करने की जरूरत ही नहीं। तो ये जो पार्ट है ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का पार्ट है और ये जो पार्ट है ये अफगानिस्तान का पार्ट है। इससे और पिक्चर क्लियर होगी, हम प्रेजेंट सिचुएशन से कनेक्ट कर पाएंगे। ये पार्ट अफगानिस्तान का पार्ट है, प्रेजेंट अफगानिस्तान, ये present United States of America. इससे और चीजें स्पष्ट होंगी, और चीजें क्लियर होंगी। और तो ये डायग्राम जो है ये आपका बेसिक डायग्राम है Ancient India के फर्स्ट पार्ट को पढ़ने का। डायग्राम देखा, दो तीन चीज बातें स्पष्ट, सब कुछ पैसा गवर्न करेगा। जैसे आज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में देखो औरत को कितनी आजादी है, क्यों? क्योंकि आर्थिक आजादी है। Economic independence gives social independence. लेकिन यहां, यहां देखोगे औरत को आर्थिक आजादी नहीं है, आर्थिक गुलामी है तो सामाजिक गुलामी भी है। यहां तुम्हें सती सिस्टम दिखाई पड़ेगा, बाल विवाह दिखाई पड़ेगा, पर्दा प्रथा दिखाई पड़ेगा, यहां नहीं दिखाई पड़ेगा। इससे तुम्हारी जो कनेक्टिविटी है वो इंप्रूव होगी और लर्निंग सिस्टम। और एक मंत्र मैं आज बता दूं IAS बनने का, उस मंत्र को बता दूं फिर आगे बढ़ता हूं।
पढ़ना है क्यों? क्योंकि सीखना है। सीखना है क्यों? क्योंकि समझना है, और समझने से सफलता मिलती। तो जितने लोग जीवन में पढ़कर सफलता पाना चाहते हैं वो सब फेल है। इसीलिए मैं तुमसे बार-बार कहता हूं कि पढ़ने से कुछ नहीं होगा। ये दो चीजें अगर मिसिंग हैं ये, तो बीस हजार साल तक पढ़ोगे तब भी सफलता नहीं मिलेगी। लेकिन पढ़ाई पहला चरण है। इन दो चीजों को डेवलप करना है। ये दो चीजें तुम्हें सफलता दिलाएंगी। बस यही इस कोर्स का मूल मंत्र है। पढ़ा तो पूरी दुनिया रही है, पूरी दुनिया पढ़ा रही है, लोग परेशान हैं। तो पहली हेडिंग वैदिक काल, वैदिक पीरियड। यहां से पहले चैप्टर का शुभारंभ होता है। वैदिक पीरियड। वैदिक पीरियड दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहला ऋग्वैदिक, ऋग्वैदिक काल, और दूसरा लेटर वैदिक, जिसको हम उत्तर वैदिक काल भी बोलते हैं, लेटर वैदिक पीरियड। इन दोनों के बीच डिवाइडिंग लाइन क्या है? 1000 बीसी, ईसा पूर्व, आयरन रेवोल्यूशन, लोहे की खोज। इसका टाइम पीरियड कितना है? 1500 बीसी से 1000 बीसी। और इसका टाइम पीरियड क्या है? 1000 बीसी से 600 बीसी। इसकी विशेषता क्या है? Tribal, tribal culture, tribal economy, tribal polity, कबीलाई संस्कृति, कबीलाई संस्कृति। इसकी विशेषता क्या है? आर्य संस्कृति, आर्यन कल्चर। यहां आर्य का मतलब है श्रेष्ठ, सुपीरियर। यहां इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी, कल्चर सब ट्राइबल, कबीलाई। कबीलाई संस्कृति श्रेष्ठतम संस्कृति मानी जाती है मानवीय गुणों पे, प्रेम, भाईचारा, करुणा। बहुत लोग कहते हैं कि अरे कबीलाई आदिवासी बैकवर्ड होते हैं, ये शहर में रहने वाले सब बैकवर्ड हैं, कबीलाई बैकवर्ड नहीं होते।
अनसिविलाइज्ड होते हैं, ये शहर वाले अनसिविलाइज्ड हैं, जहां पान खाए वहां थूक दिए। ये सब नेचर में रहने वाले लोग होते हैं, नेचर के सिद्धांत को मानने वाले लोग होते हैं। तो यहां सब कुछ tribal, economy tribal, polity tribal, society tribal, culture tribal, यहां आर्यन। और यहां से यहां के बीच जो डेवलपमेंट हो रहा है उसके पीछे रीजन क्या है? ये आयरन रेवोल्यूशन। इस लौह क्रांति ने भारतीय इतिहास की दिशा बदल दी। लौह क्रांति, लौह क्रांति, आयरन रेवोल्यूशन ने भारतीय इतिहास की दिशा बदल दी। बहुत आराम से पढ़ना है, बहुत आराम से। शुरुआत के करीब पांच छह सात लेक्चर आराम से, भागना ही नहीं। जैसे पढ़ते हैं ना, साइकिल सीखते हैं, सीखना जो है वो एक धीमी प्रक्रिया है। सीखना वो एक धीमी प्रक्रिया है, स्लो प्रोसेस। सीखने के बाद पढ़ना एक तीव्र प्रक्रिया है। कोई भी चीज सीखोगे, कोई भी, साइकिलिंग सीखो, स्विमिंग सीखो, ड्राइविंग सीखो, स्लो। पहले दिन पानी में कूद के बटरफ्लाई नहीं करोगे। स्विमिंग सीखने गए और ऊपर से कूद गए पानी में, बटरफ्लाई करने लगे, तो फिर आत्मा निकल के बाहर बटरफ्लाई करेगी। हैं? जब साइकिलिंग सीख गए तब स्टंट करना शुरू किया। पहले सीखो आराम से, पैनिक होने की जरूरत नहीं। भगवान बनने के लिए तुम पैदा ही हुए हो, भगवान बनने के लिए तो तुम पैदा ही हुए हो। तो उस भगवान बनने की दौड़ में IAS, PCS, MLA, MP, minister ये सब तो बन ही जाओगे, पर सीख लो चीजों को, भगाओ, हड़बड़ाओ मत, उत्तेजित मत हो, घबराओ मत, आराम से। तो पहला, ये डायग्राम बना लेते हैं और फिर इस डायग्राम का एक एक पक्ष, ऋग्वैदिक पीरियड, इकोनॉमी कैसी है? पैस्टोरल, पशुचारण, पशुचारण अर्थव्यवस्था। राजनीति कैसी है? जना, कबीलाई, कबीला, या राज्य नहीं है, कबीले हैं। तुर्वसु कबीला, पुरु कबीला, कुरु कबीला, राज्य नहीं है। समाज समतावादी, इगैलिटेरियन, समतावादी। तुम यहां लिख लेना इस तरफ, इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी, रिलीजन सनातन। टनाटन नहीं, टनाटन अलग रिलीजन है, ये सनातन अलग रिलीजन है। आजकल एक नया रिलीजन चला है टनाटन, वो वाला नहीं, सनातन। तो ये इकोनॉमी पशुचारण, राजनीति कबीलाई, जन, जन आधारित, समाज, समाज समतावादी और धर्म सनातन। फिर 1000 बीसी में क्या हो गया? आयरन रेवोल्यूशन, लौह क्रांति। तो हिंदी मीडियम वाले वो हिंदी में लिखते चले, लौह क्रांति। तो जब लौह क्रांति हुआ तब ये बन गया, यहीं से शुरू हुई लेटर वैदिक पीरियड की कहानी, उत्तर वैदिक काल की कहानी। और उत्तर वैदिक काल में अर्थव्यवस्था लोहे की वजह से बदल गई। बर्थ ऑफ एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, कृषि अर्थव्यवस्था का जन्म। किसका जन्म? बर्थ ऑफ एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, किसकी वजह से? लौह क्रांति की वजह से। फिर promotion to art and craft, कला और शिल्प को प्रोत्साहन। किसको प्रोत्साहन? आर्ट और क्राफ्ट को। ओह sorry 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 sorry, Birth of agriculture economy etcetera. Polity क्या हुआ? जनपद, स्टेट, राज्य व्यवस्था। अब यहां पे क्या है? कबीला है कुरु, यहां बन गया कुरुक्षेत्र, स्टेट पैदा हो गया। यहां क्वेश्चन मार्क लगाओ ऐसे कि ये कैसे हो गया यार, ये कैसे परिवर्तित हो गया यार। खोलो दिमाग को। A mind is like a parachute. It functions when it is open. Egalitarian समाज किसमें बदल गया? प्रिविलेज्ड क्लासेस, विशेषाधिकार वर्ग, ब्राह्मण एंड क्षत्रिय। क्वेश्चन मार्क लगाओ, ये कैसे हो गया बॉस? तो इकोनॉमी बदली, पॉलिटी बदली, सोसाइटी बदली। अब जब इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी बदलेगी तो धर्म अपने आप बदलेगा। क्यों भैया, क्यों बड़े बाबू? इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी बदलेगी तो धर्म अपने आप क्यों बदलेगा? क्योंकि आधुनिक काल से पहले धर्म संविधान था। बहुत बड़ी लाइन है, लिख लो इसको। आधुनिक काल में मानव रचित संविधान, मैन मेड कॉन्स्टिट्यूशन। कहां से कहानी शुरू हुई? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका 1787। पहले राजा क्या होता था? जिल्ले इलाही, अल्लाह का साया। अब राजा क्या है? जिल्ले जमहूरियत, जनता का साया। तो धर्म क्या था आधुनिक काल से पूर्व में? संविधान था। तो जब अर्थव्यवस्था, राजनीति और समाज बदलेगा तो धर्म स्वतः बदलेगा। तो यहां पर कौन सा धर्म पैदा हो गया? ब्राह्मण धर्म। अब इसी पूरे चार्ट को एक एक करके तोड़ तोड़ के समझना है। पहला इकोनॉमी, दूसरा पॉलिटी, तीसरा सोसाइटी, चौथा रिलीजन।
किसी भी चीज में अगर तुम्हें जीतना है, उस चीज को अपना आनंद बना लो, उससे क्या होगा? किसी भी चीज में, किसी भी फील्ड में अगर तुम्हें जीतना है, उस फील्ड को अपना आनंद बना लो, उससे क्या होगा? उससे तुम टाइम कभी नहीं देखोगे। जिस चीज में तुम्हें आनंद नहीं आएगा उसमें तुम बार बार टाइम देखोगे। मूवी देख रहे हो, आठ सौ रुपए की पीवीआर में टिकट खरीदो और मूवी कनेक्ट नहीं हो रही, मजा नहीं आ रहा है, तो एक रास्ता है कि छोड़ के चले आओ, लेकिन पैसा दियो आठ सौ रुपया, तो बार बार घड़ी देखोगे कि कब पूरा होगा टाइम यार। और जिस चीज में तुम टाइम देखना बंद कर दोगे उसमें सफल होने से तुम्हें कोई नहीं रोक पाएगा। कुछ लोग घड़ी रख के पढ़ने बैठते हैं, मजा नहीं आ रहा है। जिस चीज में तुम टाइम नहीं देखोगे उस चीज में तुमको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता, नियम है ये। और जिस चीज को भी तुम टाइम देख देख के कर रहे हो वहां तुमको मजा नहीं आ रहा है। बिना मजा के जो काम किया जाए वो मेहनत, और मजे के साथ जो काम किया जाए वो मौज। मेहनत और मौज में फर्क फर्क समझ लेना। बिना मजा के जो काम किया जाए वो मेहनत, और मजा के साथ जो काम किया जाए वो मौज। मेहनत कौन करता है? मजदूर। मौज में कौन है? राजा। ये सब नियम है। अवधरणायक उपनिषद, शतपथ उपनिषद, तैत्तिरीय उपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद, मंडूक उपनिषद, ऐसे एक उपनिषद है अवधरणायक उपनिषद। ये सब नियम उसमें दिए हुए हैं, मस्त नियम है। तो ये है पूरा वैदिक काल का चार्ट। अब इसी को हमें एक एक करके पढ़ना है। तो पहली हेडिंग Economy, Vedic Economy.
दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। कौन सा दो पार्ट? ऋग्वैदिक और लेटर वैदिक। ऋग्वैदिक इकोनॉमी, फॉर्मूला लिख लो, simple economy to complex economy. Simple economy, Rigvedic economy simple, later complex. सरल अर्थव्यवस्था से जटिल अर्थव्यवस्था की ओर, क्वेश्चन मार्क लगा दो। सरल अर्थव्यवस्था से जटिल अर्थव्यवस्था। पहली हेडिंग ऋग्वैदिक इकोनॉमी, ऋग्वैदिक अर्थव्यवस्था। अब इकोनॉमी में तुम पढ़ोगे primary sector, secondary sector, tertiary sector. Primary sector में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? Agriculture. Agriculture, secondary industry, tertiary service. लेकिन यहां जो पहला फीचर है इकोनॉमी का वो ये है कि ऋग्वैदिक इकोनॉमी, तुम पूरी लाइन लिखना, was a pastoral economy. ऋग्वैदिक अर्थव्यवस्था पशुचारण अर्थव्यवस्था थी। अब इस पशुचारण को ऐसे बॉक्स में करके स्टार बना दो। अब पता करो क्यों पशुचारण, वाई एंड हाउ। हर पॉइंट में ये हिडन रहेगा, वाई एंड हाउ, क्यों और कैसे। मैंने कहा ना आराम से चौदह साल स्कूल में पढ़े, तीन साल ग्रेजुएशन किए, सत्रह साल, और सत्रह साल में पढ़ना ही नहीं सीख पाए। और ये स्थिति इस देश के नब्बे प्रतिशत युवाओं की है। क्यों पढ़ना है? लोगों से पूछो क्या क्या पढ़ाई क्यों कर रहे हो? भैया नौकरी करनी है भैया। नौकरी? नौकरी तो बिना पढ़े भी मिल जाएगी। नहीं भैया सरकारी नौकरी करेंगे तो सुंदर लड़की मिलेगी, दहेज भी मिलेगा भैया, अच्छे घर में शादी भी होगी भैया। अच्छा, मतलब नौकरी तो बहाना है, कुछ मकसद कुछ और है, शादी करना चाहते हो? नहीं नहीं भैया ऐसे ही बस। यहां लोग नौकरी पाने के लिए पढ़ाई कर रहे हैं इस देश में। पढ़ाई से स्किल्ड लेबर पैदा होता है, ये बात सही है, बिल्कुल अच्छी बात है। जहां पढ़ाई नहीं होगी वहां अनस्किल्ड लेबर ज्यादा होंगे, आमदनी कम होगी। यह सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो है वो भी लेबरर ही है, लेकिन स्किल्ड है। वो स्किल कहां से आई? शिक्षा से। पढ़ाई का काम है दिमाग को जिंदा करना। अब वो जिंदा दिमाग चाहे नौकरी करे, चाहे बिजनेस करे, चाहे वकील बने, चाहे डॉक्टर बने, चाहे पत्रकार बने, ये उसकी चॉइस है कि मैं एक्सेल कहां करूंगा। तो सीखो हर पॉइंट में ये वाई और हाउ खुद से लगाना है, मैं हर जगह नहीं लगाऊंगा। वाई वाई पेस्टोरल इकोनॉमी, क्यों पेस्टोरल पशुचारण अर्थव्यवस्था? ऋग्वैदिक टेरिटरी, अब सहारा में एग्रीकल्चर हो सकता है क्या? क्यों? ज्योग्राफिकल कंडीशन, सप्त सैंधव रीजन, सप्त सैंधव रीजन यानी a large part of Afghanistan. वो टेरेन ऐसा है कि वहां कृषि हो ही नहीं सकती, अफीम की खेती होगी बस। तो पहला रीजन तो ज्योग्राफी, और दूसरा रीजन एब्सेंस ऑफ आयरन, लोहे का अभाव। लोहे का अभाव पहला रीजन। टेरिटरी, क्षेत्र, भौगोलिक दशा। कौन सी भौगोलिक दशा? सप्त सैंधव, a good part of Afghanistan, tough terrain है, एग्रीकल्चर हो ही नहीं सकती।
और दूसरा रीजन एब्सेंस ऑफ आयरन, लोहे का अभाव। अब कृषि में जो सबसे इंपॉर्टेंट टूल है वह है प्लाव। खेती करने के लिए जुताई करनी पड़ेगी ना, और जुताई करने के लिए तुम्हें फाल चाहिए, जुताई करने के लिए तुम्हें फाल चाहिए, क्योंकि 12 इंच फाल जमीन के अंदर डाला जाता है। तो अगर लकड़ी का फाल बनाओगे जुताई हो ही नहीं पाएगी, कॉपर का फाल बनाओगे जुताई हो ही नहीं पाएगी। जुताई सिर्फ और सिर्फ लोहे के फाल से होगी, वो मिसिंग है। तो जब primary sector agricultural economy missing है तो जीवन यापन का जो निम्नतम सोर्स है वो है पशुचारण, पैस्टोरल। पशु को चारा चाहिए और चारा तो होगा ही होगा, बरसीन जौ कहीं भी पैदा हो जाएगा। तो चूंकि कृषि अर्थव्यवस्था संभव नहीं थी तो आय का निम्नतम सोर्स पैस्टोरल। कैसे कैसे कह सकते हैं कि पैस्टोरल? अब यह दूसरा सवाल खड़ा हो गया। एग्जाम्पल दो, एविडेंस। ऋग्वैदिक इकोनॉमी और सऊदी अरेबिया की economy, Rigvedic period and present Saudi Arabia. यहां मुद्रा के लिए क्या शब्द है? Petro dollar. यहां अमीर आदमी के लिए कौन सा शब्द है? पेट्रो शेख। यहां युद्ध के लिए कौन सा शब्द है? पेट्रो वॉर। सब में पेट्रो जुड़ा हुआ है। यानी अर्थव्यवस्था का जो केंद्रीय बिंदु है, सेंट्रल पॉइंट है, वह है ऑयल। यहां अमीर आदमी के लिए कौन सा शब्द है? गोमत। जिसके पास ज्यादा गाय हो वो अमीर। राजा के लिए कौन सा शब्द है? गोप। युद्ध के लिए कौन सा शब्द है? गविष्ठी। टाइम के लिए कौन सा शब्द है? गोधुली। मेहमान के लिए कौन सा शब्द है? गोघन। एनसीईआरटी में है। तो सबके आगे क्या आ रहा है? गो। यानी अर्थव्यवस्था के केंद्र में कौन है? गाय। Cow is the central point of economy. भाई जो कीमती होगा उसी के लिए तो युद्ध होगा। यहां तेल कीमती है, तेल के लिए युद्ध हो रहा है। यहां जिसके पास तेल के कुएं हैं वो अमीर है। यहां जिसके पास ज्यादा गायें हैं वो अमीर है। यहां गायों के लिए युद्ध हो रहा है। प्लस देवताओं को भी, डाइटीज, देवताओं को भी गाय से उत्पन्न बताया गया है। देवताओं को भी गाय से उत्पन्न बताया गया है। यह पहला फीचर है ऋग्वैदिक इकोनॉमी का, pastoral tribal economy. Second feature, aware about agriculture but agricultural economy was missing. पूरी लाइन लिखो, aware about agriculture but agricultural economy was missing. कृषि से अवगत थे पर कृषि से अवगत थे परंतु कृषि अर्थव्यवस्था का अभाव।
अब दो पार्ट हो गया, एक तो कृषि से अवगत, इसको प्रूव करना है, और दूसरा एग्रीकल्चर अर्थव्यवस्था का अभाव। दो पॉइंट प्रूव करना है। तो पहला पॉइंट कृषि से अवगत, अवेयर अबाउट एग्रीकल्चर। कैसे? पहली बात, the term plough is mentioned in Rigveda. कृषि का सबसे प्रमुख टूल कौन सा है? फाल। तो ऋग्वेद में प्लाव का उल्लेख है, पहला एविडेंस। दूसरा, फोर्थ मंडल यानी chapter is dedicated to agriculture. Rigveda का जो चौथा मंडल है, चौथा चैप्टर है, वो एग्रीकल्चर को डेडिकेटेड है। तीसरा, फोर सीजन्स आर मेंशन्ड, चार ऋतुएं मेंशन्ड है, फोर सीजन्स आर मेंशन्ड। और चौथा, यवा is the term for barley in Rigveda. यवा मतलब अनाज, यवा शब्द का जो मतलब वो अनाज, लेकिन ऋग्वेद में यवा का मतलब है जौ। तो जो कृषि का सबसे आधारभूत यंत्र है उसका उल्लेख है प्लाव का, संभवतः लकड़ी का रहा होगा। और दूसरा चौथा मंडल पूरा एग्रीकल्चर को डेडिकेटेड है, चार ऋतुओं की जानकारी है और अनाज का उल्लेख है, उसमें भी किसका? जौ का। जहाँ गेहूँ पैदा होता है वहाँ जौ अपने आप पैदा हो जाता है, कुछ चीजों की खेती नहीं करनी पड़ती। तो ऋग्वैदिक लोगों को कृषि की जानकारी थी, परंतु but absence of agricultural economy, Geographical condition and absence of iron, भौगोलिक दशा और लोहे का अभाव। अब अफगानिस्तान के लोगों को आज कृषि की जानकारी है तो, लेकिन कृषि अर्थव्यवस्था नहीं है, प्राइमरी सेक्टर के रूप में एग्रीकल्चर नहीं है। खेती तो वो भी करते हैं, अफीम पैदा करते हैं, थोड़ा बहुत चना पैदा कर लेते हैं, नहीं तो घोड़ों को खिलाएंगे क्या। लेकिन प्राइमरी सेक्टर के रूप में एग्रीकल्चरल इकोनॉमी नहीं है। दूसरा फीचर। तीसरा feature, exchange of essential goods, but trade and commerce was missing. फिर दो पार्ट हो गया, एक्सचेंज ऑफ एसेंशियल गुड्स, आवश्यक उत्पादों का लेन देन। अभी जब क्लास खत्म होगी ना तो गूगल में एक मूवी का नाम टाइप करना, काबुली वाला। 1970 के आसपास मूवी बनी थी काबुली वाला। तो 79 से पहले, मतलब तालिबान के पैदा होने से पहले, 79 में रूस का कब्जा हुआ और फिर 1990s के आसपास जब यूएसएसआर का विघटन हुआ और तालिबान पैदा हुआ, वहां से हमारे संबंध अफगानिस्तान से खराब हो गए। और तालिबान को पैदा करने में पाकिस्तान का बहुत बड़ा रोल। लेकिन उससे पहले, तालिबान का उदय होने से पहले हमारे अफगानिस्तान के बड़े अच्छे संबंध। अगर आपके घर में कोई, कई सारे लोग होंगे जो 1950 के होंगे, 60 के होंगे, 70 के होंगे, उनसे पूछिए उनको पता होगा। जैसे आज कश्मीर के लोग आते हैं शॉल और ड्राई फ्रूट बेचने के लिए। अगर आप लखनऊ में रहते हैं तो गोमती का जो ब्रिज है उस पर आप चारों तरफ देखेंगे लोग ड्राई फ्रूट लेके कश्मीरी बैठा हुआ है। एक तो वहां ठंडक बहुत पड़ रही है, सारा कामकाज कश्मीर में बंद है, बर्फ गिर रही है, सारा जनजीवन ध्वस्त। तो वहां ये यहां आके वो थोड़ा सा बिजनेस कर लेंगे, थोड़ा पैसा कमा लेंगे। ऐसे ही ऐसे ही जब हमारे अफगानिस्तान से रिश्ते अच्छे थे तो अफगानी भारत आते थे।
क्या लेकर आते थे? ड्राई फ्रूट्स और थोड़ी सी चुपके से अफीम लेकर आते थे। पब्लिक इसीलिए उनको बहुत ढूंढती थी, थोड़ी सी, ये परमिशन थी गवर्नमेंट की, थोड़े से लाना, ज्यादा मत लाना। इसलिए उस दौर का आदमी अफगानियों को ढूंढता था, प्योर अफीम। यहां आते थे घोर ठंडक में, ड्राई फ्रूट वगैरह सब बेचते थे भारत के शहरों में घूम घूम के, और फिर यहां से जाते वक्त तेल, अनाज, चावल, गेहूं ये लेके जाते। तो हमारा अफगानिस्तान से ट्रेड एंड कॉमर्स नहीं था, फिर क्या था? Exchange of essential goods. ऋग्वैदिक काल में यही आदान प्रदान दिखाई पड़ता है। क्यों? पेस्टोरल इकोनॉमी है ना, pastoral economy, primary sector missing है तो सेकेंडरी सेक्टर मिसिंग है, लेकिन एसेंशियल गुड्स का आदान प्रदान हो रहा है। आप किसी को नमक दे रहे हो, भारत के बहुत बड़े क्षेत्र में नमक का उत्पादन नहीं है, उत्तर प्रदेश, बिहार, तो यहां के आदमी से आप गेहूं ले जा रहे हो और वहां से आप नमक लाके दे रहे हो। Trade and commerce was missing, व्यापार वाणिज्य का अभाव था। क्यों? क्योंकि पेस्टोरल इकोनॉमी जो है वो सबसिस्टेंस इकोनॉमी होती है, भरण पोषण। एप्पल अपना स्टोर काबुल में खोलेगा? नहीं खोलेगा। एक्सचेंज मीडियम क्या है काबुल में? Rocket launcher, bomb, pistol. Subsistence economy है। पेस्टोरल इकोनॉमीज आर सबसिस्टेंस, भरण पोषण। सरप्लस आई नहीं, तो जब सरप्लस आई नहीं तो खरीदेंगे क्या? इसलिए ट्रेड एंड कॉमर्स मिसिंग है। फोर्थ फीचर, किसी भी इकोनॉमी की सबसे खास बात, करेंसी।
बताओ अफगानिस्तान की करेंसी है ही नहीं। अमेरिका की है डॉलर, यूएई की है दिरहम। जहां प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर होगा, अर्बन इकोनॉमी होगी, वो बिना करेंसी के रह ही नहीं सकती। Pastoral necessity is the mother of invention. Pastoral tribal economy necessity है ही नहीं, लेकिन फिर भी आदान प्रदान तो हो रहा है ना सामानों का, तो किसमें होगा? मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या होगा? मीडियम ऑफ एक्सचेंज होगा बार्टर सिस्टम, वस्तु विनिमय। वस्तु विनिमय, नमक के बदले गेहूं, गेहूं के बदले आइसक्रीम। अब का तो मुझे पता नहीं, लेकिन जब हम लोग छोटे थे तो गांव में आइसक्रीम वाला आता था, तो एक बाउल गेहूं निकाल के ले आते थे, उसे देते थे। एक बाउल गेहूं लेता था, चार आइसक्रीम देता था। चार आइसक्रीम खाने के बाद हम लोग घर में पटक के मारे भी जाते थे। ये था फीचर ऑफ ऋग्वैदिक इकोनॉमी। पहला फीचर पेस्टोरल इकोनॉमी, पशुचारण अर्थव्यवस्था। दूसरा एब्सेंस ऑफ एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, कृषि अर्थव्यवस्था का अभाव। पर स्टार बना लो, कृषि के बारे में पता है, अर्थव्यवस्था का अभाव। तीसरा absence of trade and commerce, पर स्टार बना लो, आवश्यक वस्तुओं का आदान प्रदान जारी है, करेंसी सिस्टम का अभाव। फिर मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या है? बार्टर सिस्टम। ये चार इंपॉर्टेंट फीचर हैं ऋग्वैदिक इकोनॉमी के, और यही चारों फीचर होते हैं ट्राइबल इकोनॉमी के। ट्राइबल इकोनॉमी, कबीलाई अर्थव्यवस्था का सबसे अहम गुण क्या होगा? सबसे इंपॉर्टेंट फीचर क्या होगा? सबसिस्टेंस इकोनॉमी, भरण पोषण अर्थव्यवस्था।
ट्राइबल इकोनॉमी का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होगा सबसिस्टेंस इकोनॉमी, भरण पोषण अर्थव्यवस्था, क्योंकि जो आय के सोर्स है वो मिसिंग है, एग्रीकल्चरल इकोनॉमी मिसिंग है, ट्रेड एंड कॉमर्स मिसिंग है। तो जब एग्रीकल्चर इकोनॉमी मिसिंग है, ट्रेड एंड कॉमर्स मिसिंग है, तो करेंसी सिस्टम की जरूरत ही क्या है? यह है पहली हेडिंग, ऋग्वैदिक इकोनॉमी और tribal economy. The key feature subsistence economy. 1000 BC iron revolution, लोहे की क्रांति हुई। लोहा सबसे पहले कहां मिला? धारवाड़ में। कहां है धारवाड़? कर्नाटक में। अब ये दक्षिण से लोहा उत्तर पहुंचा कैसे? ये अभी भी एक पहेली है। ये दक्षिण से लोहा उत्तर कैसे पहुंचा, ये अभी भी पहेली है। कोई बात नहीं, जितनी भी पहेलियां हैं उनको आप सिलेक्शन के बाद पढ़िएगा, मजा बहुत आएगा, टाइम कटेगा पहेली पढ़ने में। आप IAS ऑफिसर हैं, IAS की तैयारी कर रहे हैं, आपसे सवाल किया जाएगा, आप जवाब दीजिए। आप रिसर्च स्कॉलर नहीं है, वो आपसे नहीं कहेंगे जाइए ढूंढ के लाइए। और हमें साक्ष्यों में बात करना है। तीन तरह के साक्ष्य होंगे, लिटरेरी, फॉरेन अकाउंट्स, आर्कियोलॉजी। तो आर्कियोलॉजी में सबसे पहला लोहा मिला धारवाड़ से। अब ये वहां से उत्तर कैसे आया, ये अभी पहेली, जब सुलझ जाएगी बता देंगे। लेकिन इस लोहे की खोज ने, लौह क्रांति ने भारतीय इतिहास की धारा को बदल दिया और यहीं पर पैदा हुई later Vedic economy. Later Vedic, उत्तर Vedic Economy. इतिहास किसे कहते हैं सर, एक बार बता दीजिए। इतिहास वो विषय है जो शाही वर्ग के लिए गुरु है और गरीबों के लिए झगड़े का कारण।
इतिहास जो शाही वर्ग है उसके लिए वशिष्ठ है, शाही वर्ग के लिए, क्योंकि वो उससे सीखता है तो उसके लिए वशिष्ठ है, मतलब गुरु। और आम आदमी के लिए इतिहास मंथरा है, झगड़ा लड़ाने वाली। यही इतिहास की ब्यूटी। अरे मनी इकोनॉमी शुरू हुआ यार बुद्ध पीरियड से भी बताएंगे, धीरे धीरे सब पढ़ाएंगे, काहे परेशान है यार। चैप्टर नंबर 8, ऋग्वेद के चौथे मंडल में एग्रीकल्चर का क्या मेंशन है? अबे एग्रीकल्चर की सारी प्रक्रिया मेंशन है यार, बोआई, जुताई, कटाई सब उसमें मेंशन है। आश्रम जाने का रास्ता बताएंगे, एकदम टेंशन मत लो। What if iron was not discovered then what would have been changed in the establishment of big kingdoms? लो, हमें जो पहले हुआ उसको समझ लो। यही तो किसको कहते हैं उल्टा दिमाग। गांधी जी नहीं होते तो क्या होता? अरे पहले ये तो समझ लो गांधी जी हुए तो क्या क्या हुआ। अगर भगवान स्त्री नहीं बनाता तो क्या होता? सोचे रहो लेट के इसे बरगद के नीचे पड़े रहो 3-4 हजार साल तक। सर संसद जाने का रास्ता क्या है? अशोका रोड। संसद जाने का सबसे सरल रास्ता अशोका रोड। सीपी जब तुम कनॉट प्लेस पहुंचोगे तो कनॉट प्लेस से तुम सीधे चले आना इंडिया गेट के पास। इंडिया गेट से तुम अशोका रोड पकड़ना, अशोका रोड पकड़ोगे सीधे तुम पार्लियामेंट स्ट्रीट पे पहुंच जाओगे, वो वही पार्लियामेंट है। ठीक, वैसे तुम गूगल में भी देख लेते तो बता देता तुमको रास्ता, लेकिन चलो हम बता दे रहे हैं। चलो आओ आओ लेटर Vedic Economy पढ़ा जाए। ठीक है, घबराओ मत। लेटर वैदिक अर्थव्यवस्था, पहला डेवलपमेंट। अब लोहे की खोज हो गई, तो लोहे की खोज से क्या हुआ? बर्थ ऑफ एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, कृषि अर्थव्यवस्था का जन्म। कृषि अर्थव्यवस्था का जन्म, birth of agricultural economy, question mark लगाओ। तुमसे अगर कोई पूछे Avadh Ojha ने तुमको क्या सिखाया, कहते ना ये सिखाया है, ये चाबी है दिमाग को खोलने की। Avadh Ojha से सीखो, पढ़ो मत। बहुत लोग कहते हैं Avadh Ojha पढ़ाते नहीं है, कहानी सुनाते हैं, बकैती करते हैं। 17 साल पढ़ के जब कुछ सीखे नहीं पाए, हमसे सीखो, हमसे पढ़ो मत। पढ़े तो 17 साल पीछे, एनसीईआरटी पढ़नी पड़ रही है कक्षा 11 की, है तो हमसे सीखो। Birth of agricultural economy, question mark लगा दो। कृषि अर्थव्यवस्था का जन्म क्यों?
Change of territory, change of territory, क्षेत्र बदल गया, अफगानिस्तान से नीचे आ गए। अब कौन सा क्षेत्र है? गंगा यमुना दोआब, दुनिया का सबसे उपजाऊ क्षेत्र। क्षेत्र चेंज हो गया, कहां से? हरियाणा से बिहार। अभी जब स्टेट पढ़ाऊंगा तो सारे स्टेट का नाम लिखूंगा तो देखना, कुरुक्षेत्र से विदेह, दुनिया का सबसे उपजाऊ क्षेत्र गंगा यमुना दोआब, क्षेत्र चेंज होगा। प्लस रोल ऑफ आयरन, लोहे की भूमिका, लोहे की भूमिका। तो एक तो क्षेत्र हो गया, चेंज हो गया, दुनिया का सबसे उपजाऊ क्षेत्र में आके बस गए गंगा यमुना दोआब, और दूसरा लोहा, लोहा से क्या बना? फाल, प्लाऊ। अब लोहे से, लोहे ने कृषि को अर्थव्यवस्था को कैसे जन्म दिया? लोहे से दो चीजें पैदा हुई, पहला एक्स पैदा हुआ और दूसरा प्लाऊ पैदा हुआ। नॉर्थ ईस्ट से पंजाब 200 सेंटीमीटर से 100 centimetre rainfall, dense area of forest, इसने जंगलों को साफ किया और इसने जुताई की, प्लाउइंग। देखो लोहे की भूमिका, लोहे ने दो चीज दी, एक तो एक्स दिया, कुल्हाड़ी, परशुराम कुल्हाड़ी लेके चल रहे हैं, परशुराम के बाद राम आ रहे हैं। एक तो कुल्हाड़ी दिया और दूसरा फाल, प्लाउ। एक ने जंगल साफ किया, दूसरे ने जुताई की। एविडेंस कृषि अर्थव्यवस्था का, लिटरेरी और archaeological evidence, literary and archaeological, साहित्यिक और पुरातात्विक साक्ष्य किसका? एग्रीकल्चरल इकोनॉमी का।
किसका? एग्रीकल्चरल इकोनॉमी का। साहित्यिक और पुरातात्विक साक्ष्य, साहित्यिक साक्ष्य शतपथ ब्राह्मण किताब का नाम है, टॉक्स अबाउट प्लाउ रिचुअल। ये देखो plough ritual, Shatapatha Brahmana talks about plough ritual. Shatapatha Brahmana talks about donation of land. हम दान में उस चीज को देते हैं जो कीमती हो। एनसीईआरटी में एविडेंस दिया हुआ है कि जो पुरोहित यज्ञ कराता था उसको चारों दिशाएं दान कर दी जाती थी। Archaeological facts, archaeological evidence, Jakhera, Jakhera से क्या मिला है? आयरन प्लाउ, लोहे का फाल मिला है जखेड़ा से। अतरंजी खेड़ा, ये सब एटा में है। अतरंजी खेड़ा, अतरंजी खेड़ा से क्या मिला है? गेहूं, wheat, rice, lentils etcetera. Birth of agricultural economy, literary and archaeological evidence. Jakhera से लोहे का फाल मिला है, आयरन प्लाउ, और अतरंजी खेड़ा से wheat, rice, lentils. But but agricultural surplus was missing, कृषि अतिरेक का अभाव था। लिख के इनबॉक्स कर लो, क्वेश्चन मार्क बना लो। अभी सरप्लस पता नहीं हुआ है एग्रीकल्चर में, agricultural surplus was missing, question mark बना लेना। क्यों?
पहला फीचर। दूसरा, promotion to arts and craft, कला और शिल्प को प्रोत्साहन। कला और शिल्प को प्रोत्साहन क्यों? क्वेश्चन मार्क लगाओ। कला और शिल्प को प्रोत्साहन। अब लोगों को रात में नींद नहीं आ रही है आजकल, रात में बहुसंख्यक लोगों को नींद ही नहीं आ रही है क्योंकि मन बेचैन है। नींद सिर्फ मन की शांति का परिणाम है। तो अब रात भर जाग रहे हैं तो कहीं तो बिजी होना चाहिए, तो उनकी पूर्ति कौन कर रहा है? रील वाले कर रहे हैं। एक एक मिनट की रील बना रहे हैं, कोई नाच रहा है, कोई गा रहा है, कोई चिल्ला रहा है, कोई कुत्ते की पूंछ पकड़ के खड़ा है। अच्छी चीज है, बुरी चीज नहीं है, ठीक है। अब वो जो नींद, अब डिमांड पैदा हो गई कि रात में नींद नहीं आ रही, रील वाले पूरी कर रहे हैं, तो कुछ लोग रात रात भर रीलें घुमा रहे हैं, ऐसे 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 स्क्रॉल करते जा रहे हैं, और कब दस बजे से सुबह चार बज गया पता ही नहीं चला। जब भी इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा नियम है, demand is equal to supply. जैसे ही डिमांड पैदा होगी सप्लाई अपने आप पैदा हो जाएगी। आज रील की डिमांड क्या है? यह है, इसने रील की डिमांड पैदा की है। भाई जो आदमी रात में सो रहा है और दिन भर काम कर रहा है वो रील देखेगा कहां? जैसे ही डिमांड पैदा होगा सप्लाई अपने आप आ जाएगी।
इसका मतलब, इसका मतलब यह है कि लेटर वैदिक काल में डिमांड पैदा हुई, बिल्कुल हुई। कैसे? इसका मतलब लेटर वैदिक काल में डिमांड पैदा हो गई, तभी तो ये promotion to art and craft. तो कैसे डिमांड पैदा हुई? डिमांड कैसे पैदा हुई? तो डिमांड कैसे पैदा हुई इस पर ध्यान देना है। अब डिमांड कैसे पैदा हुई? अब राम जो है उसके पास एक ऑटो रिक्शा है। किस काल में? ऋग्वैदिक पीरियड में। लेटर वैदिक पीरियड में उसके पास एक ऑटो रिक्शा और आ गया, और यहां वो बीस हजार रुपए महीने कमाता था, अब बीस हजार और कमा रहा है, तो उसकी इनकम तो बढ़ गई, चालीस हजार हो गई। अभी सरप्लस नहीं हुआ। अगर ये चालीस हजार दो लाख हो जाए तो सरप्लस हो जाए। पहले राम के पास एक ऑटो रिक्शा था ऋग्वैदिक काल में, बीस हजार कमाता था। लेटर वैदिक काल में दूसरा रिक्शा ले लिया उसने, तो यहां पे एक सोर्स ऑफ इनकम थी पेस्टोरल, पशुचारण, यहां पे एक और पैदा हो गई एग्रीकल्चर। हाँ, मतलब ज्वाइन करो इसको, quantitative increase in the source of income, quantitative, surplus नहीं, quantitative increase in the source of income created the demand of goods. थोड़ी सी आय बढ़ी ना तो वहीं से डिमांड पैदा हो गई, और जैसे ही डिमांड पैदा हुई तो तुम देखोगे वीविंग।
सबसे पुराना व्यवसाय है weaving. Weaving got promotion and weaving was monopoly of women. Star बना लेना। Weaving got promotion, weaving was monopoly of women. Pottery, four types, four types, जिसमें सबसे कीमती कौन है? पीजीडब्ल्यू, पेंटेड ग्रेवेयर, बड़ी नफासत से बनी हुई। इसका मतलब कोई उच्च तबका पैदा हो गया था। ऑर्नामेंट्स, गोल्ड का काम को प्रमोशन मिला। फिर ग्लास, ये इंपॉर्टेंट आइटम था क्योंकि 1800 बीसी में ग्लास पैदा करने की तकनीक सीखी सीरिया ने, ये शायद बाहर से आया। तो तुम कभी अरब वर्ल्ड जाओगे तो वहाँ ग्लास की चीजें बहुत अच्छी मिलेंगी। Promotion to arts and craft, क्यों? Quantitative increase in the source of income created the demand for of goods and this gave promotion to weaving, pottery, jewelry, glass. This 1 plus 2, third point, 1 plus 2, 1 मतलब birth of agricultural economy, 2 मतलब promotion to art and craft. Birth of agricultural economy and promotion to art and craft. Demand भी, supply भी. This 1 plus 2 gave promotion to birth of trade and commerce. यहीं से व्यापार वाणिज्य की शुरुआत। Birth of agricultural economy, income बढ़ गई, डिमांड ग्रुप पैदा हो गया, और promotion to art and craft, supply group पैदा हो गया। तो इससे, इन दोनों से क्या पैदा हुआ? Trade and commerce. Example, Atharvaveda. Atharvaveda talks about bargaining. Atharvaveda talks about bargaining. और बार्गेनिंग किसका पार्ट है? व्यापार और वाणिज्य का। तीसरा feature, promotion to trade and commerce. अब agriculture economy, art and craft, trade and commerce, तो चौथा डेवलपमेंट, Change in exchange medium, change in exchange medium, precious metals. अभी मुद्रा अर्थव्यवस्था नहीं शुरू हुई, प्रेशियस मेटल, निष्क एंड शतमान। कल मुझे बताना दोनों कौन से मेटल है, निष्क एंड सतमान। Necessity is the mother of invention. Agriculture economy, art and craft, trade and commerce, necessity पैदा हो गई। अब बार्टर से थोड़ा ऊपर आ गए, एक्सचेंज मीडियम प्रेशियस मेटल्स में होने लगा। चार feature, Vedic economy, Rigvedic economy, later Vedic economy. पहला फीचर पशुचारण अर्थव्यवस्था, पेस्टोरल इकोनॉमी। दूसरा feature absence of agricultural economy, star बना लो। तीसरा feature absence of trade and commerce, star बना लो। चौथा फीचर बार्टर सिस्टम। ये चार फीचर थे ऋग्वैदिक अर्थव्यवस्था के। पहला फीचर पशुचारण अर्थव्यवस्था, दूसरा कृषि अर्थव्यवस्था का अभाव, लेकिन कृषि की जानकारी थी। तीसरा फीचर व्यापार वाणिज्य का अभाव, लेकिन आवश्यक वस्तुओं का विनिमय हो रहा था। और चौथा वस्तु विनिमय। ये ट्राइबल इकोनॉमी के फीचर हैं, ये सब ट्राइबल इकोनॉमी के फीचर हैं। फिर क्या हुआ, 1000 बीसी लौह क्रांति हो गई, आयरन रेवोल्यूशन हो गया, और इसने अर्थव्यवस्था को बदल दिया। लेटर Vedic Economy पैदा हो गई, आर्यन इकोनॉमी। पहला feature birth of agricultural economy, दूसरा promotion to art and craft, तीसरा birth of trade and commerce, चौथा प्रेशियस मेटल्स।
अब तुमको क्या करना है, बस ये वैदिक अर्थव्यवस्था का डायग्राम पूरा ये नोट्स होगा, यही तुम्हारा नोट्स होगा जो कल पूछ रहे थे नोट्स कैसे बने, यही नोट्स होगा ये, इसके सिवा कोई नोट्स नहीं होगा। बाकी यहां दिमाग में रखो, इस पेपर की फोटो खींच लो, मोबाइल में डाउनलोड कर लो, घूमते वक्त रिवाइज करते रहो, ये तुम्हारा नोट्स होगा ये। अब इसके जितने भी फैक्ट हैं, अभी किताब पढ़ना, अब जब क्लास खत्म होगी तो किताब पढ़ना, एनसीईआरटी चैप्टर 8 और 9 सिर्फ इकोनॉमी पढ़ना, और जितने एक्स्ट्रा फैक्ट हैं यहीं पर पेपर में नोट डाउन करके स्टेपल कर लेना। तो मेंस का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया और प्रीलिम्स का नोट्स तैयार हो जाएगा, हो गई तैयारी। अभी जैसे किताब खत्म होगी, जैसे ये क्लास खत्म होगी, 8-9 चैप्टर पढ़ के तब सोना, ऐसे मत सोना, और सिर्फ इकोनॉमी पढ़ना दोनों चैप्टर का, सिर्फ इकोनॉमी। तो जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स मिलेंगे उसको पेपर में नोट डाउन कर लेना दोनों का, और फिर इसी नोट्स में उसको पेस्ट कर लेना। वो मेंस और प्री का नोट्स तैयार हो गया। ये मेंस और प्री का फैक्ट तुम लिख लो, हो गई तेरी बल्ले बल्ले, हो जाएगी बल्ले, चिकनक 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 चिकनक, हो गया। सीखो मुझसे, पढ़े बहुत, 17 साल, 17 साल पढ़ाई की है, पता चल गया नोट्स कैसे बनाना है। कल प्री का नोट्स तैयार होना चाहिए पूरा, अभी सोना मत, दोनों चैप्टर की इकोनॉमी पढ़ के नोट्स की फैक्ट्स निकाल के तब सोना। तुम्हें तुम्हारे सपनों की कसम है, अगर तुमने होमवर्क नहीं किया तो सपने की कसम है, भगवान करे तुमको अच्छे अच्छे सपने ना आए। देखो पूरा वैदिक पीरियड, इस पे तुम मेंस का क्वेश्चन अगर आ जाए, iron revolution change the history of economy in Vedic period, लिख दोगे तुम? नहीं लिख पाओगे। क्वेश्चन लिखो मेंस का, मेंस का क्वेश्चन लिखो तुरंत। Later Vedic economy is the outcome of iron revolution, question लिखो मेंस का। Later Vedic economy is the outcome of iron revolution.
कमेंट बनाओ। चलो फिर आंसर लिख के रखना, कल मुलाकात होगी। अगली हेडिंग वैदिक पॉलिटी, कल पढ़ेंगे। जय हिंद।